मरहबा कलेक्शन मौल, डेडी मेट कपलों का भरपुर्ग हजाना, जीन्स पैन, टी शट, कार्गो पैन, नाइट पैन, बच्चे और बच्चीयों के लिए अच्छे खुबसूरत रूम्दा ड्रेस पर इस्पेसल डिस्काउंट, डेडी मेट कपलों की खरीदी पर 20% डिस्का सवाल था, जहां सहर के विकार और दबदबे का सवाल था, मही कानून और पुलिस का दबदबा, इसका भी सवाल था, तीन दिन के बाद, जब हमने डिमान की कि 24 घंटा हो जाने के बाद भी F.I.R. नहीं हुई, तो तीन दिन के बाद F.I.R. की गई, मगर F.I.R. में जो दफाद बेलेबल है, जान पूच कर ऐसी दफाद लगाई गई, जो आसानी से आदमी को बेल मिल सके, 143, 147, 148, 149, 159 और 427, हमारा बुलना ये था कि जो मामला हुआ, वो कहीं न कहीं एक साजिस के तहट किया गया काम था, और जो नारे लगा जा रहे थे, और जिस हिसाब से कुछ जगा पर फत्राओं किया गया, जो हिसाब से वो लाठी डंडा लेकर आए, तो उस पर 153, 148, के दो मजाहिप के बीच में तनाव पैदा करना या फसाद कराना, ये मकसद था उस वक्त उनका, क्योंकि जुलूज जहां से निकला, हमारी मालुमात में, वो, बिस भा फत्राओं नहीं किया गया, उसी हिस्से में फत्राओं किया गया, जो मुस्लिम एडिया था, जहां मुसल्मान बड़ी ताइडाद में रहते थे, और कहीं पर इस्तियाल अंगेजी नहीं हुई, कहीं पर फत्राओं नहीं हुआ, हमेशा गड़ के लोग इस हिस्से से जाते ह कभी कोई तनाव नहीं होता हमेशा मालेगों सहरियान का हुसन सुलूग उनके साथ बहतर होता है और हम आगे भी यही चाहिते हैं कि बहतर रहे मगर जब कानून सही ढंग से अपना काम नहीं करेंगा तो ऐसे इस्तियाल अंगेजी फैलाने वालों की हिम्मत खुलेंगी और सह दिल से पहले सब वाटसप पर और उस हिस्से में घूम घूम कर यह बोला गया कि सुरक्सा के साथ लाने के लिए 40 गाओं फाटे पर चला जाए वह बाकाइदा वाटसप पर चला मैं इसको भी पुलिस की कमजोरी मानता हूं कि कोई कोई भी फर्द कानून में किसी भी मौमल पुलिस की है और वो पाखुबी दे सकती है यह कही न कहीं पुलिस को भी नीचे बताने की कोशिस की गई कि हम सुरक्सा के साथ लेके आएंगे पुलिस का दबदबा और पुलिस के विकार को ठेश पहुचाएगी ऐसे लोगों पर कारवाई क्यों नहीं की जा रही है हमारा मतालबा यही है सरकार में बैठे हुए बड़े मंतरी जिनके आगे हमारे सहर के कुछ लेडरान मुर्गा बने हुए है वो अवाम के लिए खड़े होने की उनके अंदर ताकत ही नहीं है वो क्यों मुर्गा बने है यह हमारी भी समझ में नहीं आता कि माले गाउं सहर के विक इस सहर ने हमेशा देखा नहाल साइब के वक्त से के सहर के विकार की बात हो सहर के दबदबे की बात हो हमने हमेशा जनतर दलने उसे काईम रखा और इस मरतबा तो कानून का भी सवाल आ गया कि कानून का विकार और दबदबा कितना है हम यह बात इसलिए कह रहे हैं कि एक जो एफायर की गई अब उसने जान पूचकर गल्टी की गई या अन्जाने में की गई ये बात हमारी समझ में नहीं आती क्यूनिकर बारा नॉंबर के वक्त पांच बज़े के आस पास साम में जो मामला हुआ बारा घंटे में सुबा पांच बेजे तक पांच एफायार हो चुकी थी जिसके अंदर लगभग सौ लोगों के नाम सामिल कर दिये गए थी उसके अंदर ऐसा हुआ कि पंदरा सौ से दो हजार लोग अंजान जो जिनके उपर कारवाई की जा सकती है ऐसा मामलाद और उस वक्त भी उसमें मैंने चार सीड जेल में पढ़ी थी वो चार सीड में बारा नॉम्बर के जो रिपोर्ट बनाई गई पोलिस की तरफ से कि कुछ अंदर एज लोग नाबालिक बच्चे फटराओं किये और वो अंदर एज जो हैं उनको उखसाने का काम फला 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 ने किया और आज पुलिस डिपार्मेंट ये बोलता है कि कुछ लोग को हम पकड़े थे वो अंदर एज थे इसलिए हम छोड़ दिये ये बात बराबर है कि 12 नॉम्बर में भी कोई अंदर एज ये नाबालिक बच्चे पर फायर नहीं हुई थी मगर उनको उ पताया गया कि एक आदमी का नाम लिखा गया रोहिप पार्दी जिसका डीजे साकरी घुलिया साकरी का पताया गया M.H. 43AD. 1461 वो मालक रोहिप पार्दी और उसके साथ 78 लोग ये साउंड वाले की हमारी मालूमात है कि ये दोपहर में एक बजे से साड़े तीन बजे के बीच में माले गौर से क्रास कर चुका था और ऐसा बोला जाता है कि इसके साउंड में कोई मिस्टेक हुई थी एरोमा के ताकीस के आज पास उसने उसको दुरुस्त भी करवाया उसके पास सारे रिकौर्ड होंगे तुमने फायार दाखिल करी बजरंग साउंड धूलिया साकरी आले पर उसके बाद हमारी मालूमात ऐसी है कि माले गाओं ये बजरंग साउंड साकरी का साउंड है जो बजरंग साउंड के नाम से उसके बाद हमारी मालूमात ऐसी है कि जो साउंड को जब्त किया गया वो साउंड माले गाओं गये इसमें आप देखेंगे बजरंग साउंड इंग्लिश में लिखा हुआ है साकरी और माले गाओं का जो बजरंग साउंड है वो मराटी ये हिंदी में लिखा हुआ है ये माले गाओं का इसे यमा किया गया दिखती बाद है कि कोड में ये केस बिल्कुल कमजोर कर दिया गया कि साकरी आला अपनी बता देंगा कि मैं उस वक्त कहा था त्यूंकर जो वाकिया हुआ वो रात का था अब ये बजरंग साउंड रात में दिख रहा है टाइम के साथ दस बच के तीन मिनट पर ये इस तरफ से SS Mobile के आसपास का ये फोटू है ये बजरंग साउंड माले गाओं का है मेरी ये बात समझ में नहीं आती कि साकरी का साउंड इदर से जा रहा है वो बात समझ में आती है कि इस हिस्से से जाता है मगर माले गाओं का साउंड क्यों इस तरफ लाया जाता और उसको वापिस ले जाने का मतलब क्या है अगर वो माले गाओं का साउंड उस हिस्से का है तो उधर से ही गड़ के लिए जाए इस हिस्से में प्लानिंग के तहट लाया गया हम जो बार बार बोल रहे हैं कि 120 भी लगना चाहिए इसमें प्लानिंग हो रही है और प्लानिंग में कितना भी बड़ा आदमी हो कितने भी बड़े मंतरी का बेटा हो या कोई मंतरी मंतरी के कार करता हो सपर कारवाई होना चाहिए तो यह साउंड दिख रहा है 10 बच के 13 पुलिस से कैसे हो रही है यह बात भी हमारी समझ में नहीं आ रही है मैं इससे पहले भी बोला कि पुलिस उस वक्त जो भी उनके इंतिजामात थे वो बहतर थे को एक बहुत बड़ा हथसा होने से टल गया मगर फायार नहीं हुई फायार होने के बाद उसमें कलम ऐसी लगा होना चाहिए कि इसमें कौन लोग चल रहे हैं बारा नॉंबर में फुकारे वाला जो वार्दास से दो दिन पहले फुकारा किया था जिस दिन हदसा हुआ उस दिन नहीं किया उसने फुकारा किया गया उस फुकारे वाले को भी अरेश्ट किया गया उस फुकारे वाले को 200 रुपिया जिसने दिया था उस पर भी कारवाई की गई कि इसने 200 रुपिया दे कर उस पर भुगारा करवाया तो माले गाओं बजरंग साउंड को हमारी मालूमात में 20,000 रुपिया दिया गया तो किसने दिया वो 20,000 रुपिया उसकी इंवारी पोलिस को करना चाहिए कि एक जान बूच के उस तरफ से इस तरफ लाना और रात में वो हमको दिख रहा है कि रात में वो दस बज के तीन मिनट के आस पास एसेस मुबाइल आगरा रोल की तरफ से वो साउंड जा रहा है उसके बाद तुम बजरंग साउंड माले गाओं पर कारवाई करने के बजाए साकरी के बजरंग पर कारवाई कर रहा है जो दिन में ही यहां से चला गया तो यह सारी बाते मैंने पुलेटेट लगती है कि जान पूच के की गई है यह अगर पुलिस अंजाने में की है तो उसको पुलिस को दुरस्त करना चाहिए ताके इस सहर की आवाम में जो नाराजगी है वो दूर हो हम यह चाहते हैं कि आवाम की बात हम आवामी नुमाइंदे हैं हमारा फर्ज है कि आवाम की जो बात है वो परसा प्रासंग डिपार्मेंट तक पहुंचे इसलिए हम अवामी बात अवामी सते पर रखते हैं हम सरकार से कता ही मुत्माइन नहीं है सरकार में किसी मिनिस्टर से मुत्माइन नहीं है इसलिए हम कानून की पाज़दारी के लिए सरकार के पास नहीं जाने वाले क्योंकि सरकार में बैटे हुए मंतरी के ही प्रेसर में सारा काम का जब हो रहा है तो सरकार से हम क्या उम्मीद लगाएंगे लेकिन कानून की पाज़दारी करना ये पोलिस का आला अधिकारियों का भी काम है इसलिए हम महराष्ट पोलिस कमिस्नर या महराष्ट गौर्णर से मिलके ये सारे मामलात उनके सामने रखेंगे ताकि कानून का दबदबा कानून का विकार काइम रहे इसलिए मालेगाओं सहर का दबदबा काइम रहे, कानून का दबदबा काइम रहे हमने हमेशा ये बात बोला है कि कोई कितना भी बड़ा आदमी हो कानून से बड़ा मुलक में कोई हो नहीं सकता कानून ही सबसे बड़ा है और कानून की पाजदारी करना इन एजंसियों का काम है जो भी एजंसिय है ये जब अपनी नौकरी पे आते हैं तो ये सनुधान की सपत लेते हैं सनुधान की कसम खाते हैं जब तुम सनुधान की सपत लेते हो तो सनुधान ही सबसे बड़ा है उए सबसे बड़ा है इसकी पाज़दारी करना आप पुलिस वालों का काम है अगर माले गाओं सहर के पुलिस वाले कानुनी कारववाय में अगर सही डंग से नहीं करें तो हम अला पुलिस अधिकार्यों के पास जाएंगे हमें अभी भी उम्मीड है कि पुलिस जो है वो कारवाई करेंगी अगर यहां नहीं की तो अला अधिकारी करेंगे मगर सरकार से हमें किसी भी किस्म का मतलब वो नहीं है कि सरकार इसमें कोई ऐसी कारवाई करें क्योंकि उनके ही लोग यहां बैटे हैं जो प्रेसर बना रहें प्रेसर अवाम का होना चाहिए और हम यहीं चाहिए कानून की बाला दस्ती काइम रहे कि कुछ पूछना है तो पूछने टीजे वाली यह बात बोले कन्फूजन यह है कि शीरपूर वाले को पर केस हुआ तो केस माले गाओं वाले पर करना चाहिए यही बात में बोला ना कि केस जो एफ आई आर की कॉपी में जो नाम लिखा गया डीजे धारक रोहित पारदी ओ त्याचे सोबत हालेले साथ ते आठ भाविकान नी यह साखरी वाले पर किये अब साखरी वाला तुब कोड में बोलेंगा कि मैं तो एक बहई है और साड़े तीन बहई है यहा ता रात में तो मैं था यह नहीं वहाँ पर और डीजे जमा तुम आले गाओं का गर रहे हो जांगे बोलेंगा कि मिफपर तो इफ आर ही नहीं है तो मेरे डीजे ये क्यों झा चान बूचके की यह अंजाने में की यह अहम सवाल है एफायार हलकी करना उसके बाद एफायार में इस तरीके से कंफ्यूज कर देना कि कोड के सामने जो रिपोर्ट जाती है कोड उस पर फैसला करती है कोड बोलेंगी जब इस पर इफायार नहीं हुई तो माले गाओ के अबर नहीं है तो हमें इंसाफ कैसे मिलेंगा इस मामले को लोगे का रेस्पी या डिवाइस्पी जाप की मुलाकात हुई गया कि यार भी इस तरीके का मामला इसके उपर सही कारते हैं अभी तुम्हारे पास पुरूप है क्या हम को अगर नोटिस देंगा तो हम पुलिस की हम सारे मामला रखें क्योंकि हम यह सारी इंकौरी कर रहे हैं कि पुलिस की मटद हो अगर पुलिस कोई गलत लाइन पर काम कर रही है तो उसकी भी मदद हो इसलिए हम यह सारी inquiry कर रहे हैं और आगे भी हम करते रहेंगे हमने भी कई footage और CCTV अभी भी हमने निकाले हैं उसमें कुछ लोग हमको दिख भी रहे हैं हम सिर्व यह चाहते हैं कि जो हुआ है वो आगे से ना हो अगर कारवाई सक्त नहीं हुई तो आगे से हालात और खराब हो होंगे क्योंके जो भी अगर मैं कोई गल्ती कर रहा हूं और मुस्सपर कोई कारवाई नहीं हो रही है तो मेरे हम्मत खुलेंगी यहीं फितरी बात चाप लोसी करके आगें आसे मैं सुना ज Wild ऐसी है सहिर का अब्रबब आ निहाल साइब सकता निहाल से श्यासी आडमी सेहार का दब्रबा रखन मैं इस सियासी जिम्म्यदारी आप अüneधर का काम अपनी जगा है और सख्राइब 58- तो सेर्न ने जिसको निवाद करता हूँ मैं 24 गंटा सियासी आदमी हूँ मैं सिर्व सियासी बात करता मेरे लिए सियासी तोर पर कोई बात है तो में उस पर तनकीद करूंगा उल्मा के नाते मैं किसी भी आलिम पर कभी तनकीद नहीं करता ना आगे करूँगा लेकिन हर को यह तो अपने तोर पर इंफरादी कोशिश कर रहा है मुझे तो कोई संजीर ही नहीं नजा रहा है कि मैं क्या उनकी कारवाई पर बात करूँ मुस्तकीन भाई जंतर क्या करेंगी अब इस पापने में आवाम तक आपका पैगाम पहुंच रहा है लेकिन और आगे क्या करेंगी तो बोला ना कि हम में सरकार पर वरोसा नहीं है हम इसलिए महाराज पुलिस कमिस्णर और गौर्णर से मिलने की कोशिश करेंगे और उसके बाद पी इनसाफ नहीं मिला तो फिर जमूरियत में जो इनसाफ का रास्ता है जमूरी तोर पे वो इत बाद मैं इससे पहले भी बोला कि अमन महार से हम निकालेंगे ताकि अवामी जो रुजहान है वो सरकार और परसासन तक जाए अब होगी सपनों की उडान पूरी छत्रपती शिवाजी महराज के पुतले के साम महिश नगर मालेगाओ